असलाम अलेकुम सेकेंडियर फिजिक्स टूरेंट्स मैं हूँ अब्दुर्जाक और चेप्टर 18 एलेक्ट्रोनिक्स में हम एक्सेसाइस शॉर्ट क्वेस्टन्स डिसकस कर रहे हैं आज हमने शॉर्ट क्वेस्टन 18.3 से स्टार्ट करना है तो डिटेल डिसकेशन के लिए वाइट पोर्ट की तरफ चलते हैं देर टूरेंट्स हम क्येप्टर 18 एलेक्ट्रोनिक्स में एक्सरसाइस शॉर्ट क्वेस्टन्स डिसकस कर रहे हैं आज हमारा पहला शॉर्ट क्वेस्टन है शॉर्ट क्वेस्टन 18.3 सुचा क्या है ता अनोर्ड ऑफ डियोड इस 0.2 वोल्ड पॉस्टिव विद रिस्पेक्ट तो इट्स के थोर्ड बाइस्ट तोडेंट्स हम सबसे पहले मेकनिजम स्टडी कर लेते हैं एक पी अन जंक्श डोप की है अब एक साइड के उपर प्राइवलेंट इंपेरिटी एटम्स एड होने की वज़ा से इस तरीके से होल्स अपेर हो गए हैं और दूसरी साइड के उपर एंटाइप इंपेरिटी एड होने की वज़ा से प्री एलेक्टोंस एक्जिस्ट करना स्टार्ट कर गए ह अब जैसे ही ये material बनता है तो यहां से electrons जम करके इन holes में गिरना start कर देते हैं जिससे ये holes fill हो जाती है और नतीजा क्या होता है कि यहां पे P tap side के उपर negative और N tap side के उपर positive ions exist करना start कर देते हैं जिसकी वज़ा से यहां पे एक electric field develop होती है इस direction में और यह electric field जो है charge carriers को crossing से रोख देती है क्योंकि हम यह बात जानते हैं कि electrostatic force QE के equal होती है और अगर charge carriers free electrons हों तो electrostatic force का expression minus E times electric field E बनता है और यह electric field और force opposite direction में होती है तो इसका मतलब यह है कि आप electron जैसे ही इस region में enter होंगे यह field चाहेगी इन electrons को वापस backward पुश करना और इसके इलावा अगर charge carriers positive हों that means holes हों तो इस case में electric force की direction जो है वो electric field वाली ही होती है तो इस वज़ा से यहां से अगर कोई holes enter होना चाहे इस electric field में तो electric field उनको वापस backward पुश करती है लेकिन अभी यह electric field इसकदर strong नहीं हुई कि यह अगली layer को भी रोप पाए तो इस वज़ा से यह next layer भी cross करती है और इस तरीके से यहां पे एक negative charge वाला region बन जाता है और इधर एक positive charge वाला region बन जाता है तो अब हम इस region को क्या कहते हैं इस region को हम कहते हैं depletion region और electric field अब इसकदर strong हो गई है कि अब मध्रीथ 4 carrier इसको cross नहीं कर सकते नहीं elektrons इस region को cross करके यहां जा सकते हैं, वापस push कर दिये जाएंगे और नहीं holes इस region को cross करके इस तरफ जा सकते हैं, यह भी electric field की वज़ा से वापस push कर दिये जाएंगे तो अब अगर हम इस PN junction diode की बाइसिंग करना चाहें तो इस तरीके से हम इसके connections represent कर देते हैं let's say, यहां पर हमने इस तरह से एक battery connect की है, जिसका positive terminal हमने connect करना है P type side के साथ और negative terminal connect करना है N type side के साथ तो यह हमने diagram draw कर ली है, इस तका के उपर एक switch मौझूद है, अब जैसे ही हम यहां पर इस positive को P type side के साथ और negative को N type side के साथ connect करते हैं, तो इस positive terminal का का काम क्या है, इसका नाम है electrons extract करना और negative terminal का का काम क्या है, electrons supply करना जिसका नतिज़ा यह होता है यहां पर बैटरी का जो negative terminal है, यह वाला, वो electrons supply करता है और चंद एक layers जो इस तका के उपर depletion region में बनी हुई है, वहां पर दुबारा से यह जो free electrons हैं, यह exist करना start कर देते हैं, और ऐसे ही चुँके बैटरी के positive terminals का का काम, electrons extract करना है, तो यहां पर इस दिखा के उपर चंद एक layers absorb हो जाती है और वहां पर दुबारा से holes exist करना start कर जाती है, जिस से depletion region की जो thickness है, वो क्या हो जाती है, वो कम हो जाती है तो अब जब depletion region की thickness कम होगी, तो नतीजा क्या होगा, यह इधर बनने वाले जो electric field है, वो भी weak हो जाएगी और जब यह electric field weak होगी, तो अब बैटरी की pricing अपलाई होने की वज़ा से इधर से electrons cross करके इस side पे और इधर से holes cross करके उस side पे जाना start कर देंगे और conduction start हो जाएगी, लेकिन यह काम कब होगा, यह काम तब होगा जब silicon के case के लिए यह जो बैटरी का applied potential है, यह greater than equal to barrier potential हो और barrier potential silicon का कितना होता है, 0.7 volt और यह germanium के लिए कितना होता है, germanium के लिए यह barrier potential होता है, 0.3 volt तो अगर यह battery, silicon के case में 0.7 volt या इससे ज़्यादा potential की होगी, तभी conduction start होगी और depletion region इस कदर short thickness पे आ पाएगा, कि वहाँ से conduction हो सके और अगर germanium है तो इसके लिए 0.3 volt required है, अब हमारी statement यह है कि हमें कहा गया है, जो anode है, that means P type side है, वो 0.2 volt positive है with respect to its cathode या फिर N type side, तो इसकी वज़ा से depletion region की जो thickness है, वो decrease होगी इस size से, लेकिन उस level तक decrease नहीं होगी कि conduction start हो सके, हो सकता है, यहां तक आ जाए, तो इस वज़ा से अभी depletion region की thickness इसकदर कम नहीं हुई, कि conduction start हो सके, तो conduction start होने के लिए barrier potential के at least equal potential apply होना चाहिए, तो इस case में हमारा यह जो diode है, यह forward wise तो है, लेकिन इसमें से conduction नहीं होगी, अब हम यह देखती हैं कि हमने इस question का answer write down किसरा से करना है, सबसे पहले question repeat कर देता हूँ, the anode of a diode is 0.2 volt positive with respect to its cathode, is it forward biased, तो इसका answer हम इसरा से करेंगे, a diode is forward biased when its p-type side i.e. anode is connected to positive terminal of battery and n-type side i.e. cathode is connected to the negative terminal of battery, so if anode of a p-n junction diode is 0.2 volt positive with respect to its cathode, the diode is forward biased, but it will not conduct because the biasing potential of 0.2 volt is less than the barrier potential of a p-n junction diode that is 0.3 volt for diode made of germanium and 0.7 volt for diode made of silicon. तो साथ आप यहां पे यह diagram भी बना सकते हैं और इसमें भी description दे सकते हैं, diode is forward biased and for conduction, the potential of battery V must be greater than barrier potential. For our case, since V is less than VB, so diode does not conduct. Next, short question है, 18.4, पूचा गया है, why charge carriers are not present in depletion region? So again, यहां पे हम एक semi-connector crystal draw कर रहे हैं, जिसमें एक type P type side की है, और दूसरी type जो है, वो N type side की बनाई जाएगी. आप यहां पे जब prevalent impurities add होंगी इस side से, तो इधर इस तरह से falls appear होना start होंगे. और दूसरी side के उपर free electrons appear होना इस तरह से start हो जाएंगे. आप इनकी जो placement है वो random होगी, order नहीं होगी, सिरफ understanding के लिए हमने यहां पे ordered form बनाई है. अब जैसे ही यहां पे यह region बनेगा, तो इस side से electrons cross करके आएंगे, और इन holes को fill कर देंगे. जिसकी वज़ा से, जिस point से electrons चले गए हैं, वहां पे कौन सा charge appear हो जाएगा, वहां पे positive charge appear हो जाएगा, इस तरह से. और जिस side पे जाके electrons holes को fill कर चुके हैं, वह side कौन सा charge gain कर लेगी, वह side negative charge gain कर लेगी. जिसकी वज़ा से, इस region में इस तरफ एक electric field भी develop हो जाएगी, और ये electric field मजीद charge करियर्स को cross करने से रोकेगी. electrons इस तरफ आएंगे तो electric field के opposite force field करेंगे, और holes अगर यहां से side पर आएंगे, तो वह electric field की direction में force field करते हुए drift away हो जाएगे. लेकिन अभी यहां पर electric field इस कदर strong नहीं है कि इस motion को रोक तके. तो नतीजा क्या होगा कि यहां पर इस जगा के उपर मजीद जो electrons हैं वो cross करेंगे, जिसकी वज़ा से ये region extend हो जाएगा और इस जगा के उपर positive charge आजाएगा, और जिस लेयर में जाके इन electrons ने fall करना है, उस लेयर में negative charge आजाएगा. तो इस वज़ा से, यहां पर बन जाएगा एक region जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है depletion region. अब यहां पर तमाम equivalent bonds तो filled हैं, that means कि अगर हम इस तरह से कहें, कि जो end type side है, वहां पर जो impurity atom था, जिसके पास free electron था, और इसी तरीके से, P-tap side के उपर, जो impurity atom है, जो अपने एर्दगेर्द, 4 atoms के साथ, equivalent bond में bind होने के बजाए, सिरफ 3 bonds में attached है, क्योंकि यह वाला bond incomplete है, इसमें एक vacancy मौझूद है, अब यहां पर यह vacancy या hole और यहां पर मौझूद यह free electron chart carriers हैं, यह P-type side के लिए और यह N-type side के लिए, लेकिन जैसे ही यह region बनता है, और यहां पर P-N का junction बनता है इस point के उपर, तो यह electron जम करता है, conduction band से और valence band में, equivalent bond के अंदर मौझूद इस vacancy को fill कर देता है, अब इससे क्या होता है, कि यहां पर electron आते ही, यह atom negative charge gain कर लेता है, लेकिन अब चूँके यह hole और electron combine कर चुके हैं, तो इस वज़ा से, अब hole as a charge carrier मौझूद नहीं है, और ऐसे ही, चूँके यहां से electron जा चुका है, और इस atom के उपर positive charge आ चुका है, तो अब यहां पर भी कोई charge carrier connection के लिए available नहीं है, तो अब तमाम covalent bonds fill हो चुके हैं, और depletion region के अंदर ions मौझूद हैं, लेकिन free charge carriers नहीं है, जैसे, अब हम यह discuss करते हैं, कि हमने इस question का answer write down किस तरह से करना है, उस अब से पहले question repeat कर रहा हूँ, why charge carriers are not present in depletion region, और इसको answer हमने लिखना किस तरह से है, when a diode is manufactured, some of the free electrons from covalent bonds in conduction band from N type side of the diode, cross over to P-type side of diode and these electrons fall in holes present in valence band and in covalent bonds to fill them. As a result, N-type side of depletion region gains positive charge due to losing free electrons which were required by pentavalent impurity atoms to remain neutral and P-type side of depletion region acquires a negative charge due to gaining electrons which were required to complete the covalent bonds but trivalent atoms do not need them. Consequently, the N-type side of depletion region does not contain free electrons and P-type side of depletion region does not contain any holes. So, no charge carriers are available in the depletion region to take part in conduction. That is why the charge carriers are not present in depletion region. So, you can see these diagrams of depletion region. Now, let's go to the next question. Next question is 18.5. What is the effect of forward and reverse biasing of a diode on the width of depletion region? Again, we will have a semi-conductor crystal draw कर लेते हैं इस तरह से और एक side बनेगी P-type side जिसमें हम prevalent impurities add करेंगे ग्रूप नमबर 3A या फिर 13 से इस तरह से और दूसरी side के उपर हम N-type impurity के atoms add करेंगे जिससे चार्ट केरियर्स क्या बचेंगे? प्री electrons और ये region बनते ही ये वाले electrons cross कर जाएंगे P-type side के उपर holes को fill करने के लिए जिसकी वज़ा से यहां पे positive charge आ जाएगा और जिन holes में जाके ये free electron fall करेंगे वहां पे negative charge appear हो जाएगा इस तरह से और एक electric field develop हो जाएगी इस direction में और further जब तक electric field इसकदर strong नहीं होती कि मदी चार केरियर्स की crossing को रोक सके तब तक ये crossing होती रहेगी और चंद layers ऐसी होंगी जिन में ये crossing हो जाएगी और इस तरह से यहां पे एक region बन जाएगा जिस region को हम क्या कहते हैं जिस region को हम कहते हैं depletion region जब depletion region establish हो जाता है तो उस वकत electric field की strength इसकदर बन जाती है कि वो चार केरियर्स के उपर force exert करवाके जो कि positive charge carriers that means holes के लिए electric field की direction में exert होती है और जो holes हैं उनके लिए electric field की opposite direction में exert होती है तो उस वकत मजीद जो चार केरियर्स हैं उनकी crossing बंद हो जाती है अगर electron इस तरह जाना चाहेंगे तो backward drift कर जाएंगे और अगर holes यहां से इस तरह जाना चाहेंगे तो वो भी अपने वापस region में drift कर जाएंगे अब अगर हम बात करें forward biasing of PN junction diode की तो इसके लिए हमें क्या करना है हमें इस crystal की P type side को battery के positive से और N type side को battery के negative terminal से connect कर देना है इस तरह से अब हम यहां पे एक switch connected represent कर देते हैं और इधर connected होगी एक battery जिसका potential V है यह side positive है P के साथ connected है यह side negative है और N type side के साथ connected है अब जैसे ही यह connection होगा तो battery के negative terminal का का काम electron supply करना है जिसकी वज़ा से यह जो layer है जिसमें से electrons deplete हो चुके हैं खतम हो चुके हैं इस जगा के उपर दुबारा से electron supply कर दिये जाएंगे जो यहां से जम करते हुए इस point तक पहुंचेंगे that means इधर से आने वाला electron इसकी जगा लेगा यह अगली atom की जगा लेगा यह उससे अगले की जगा लेगा और यह यहां पे आ जाएगा तो नतीजा क्या होगा कि वो लेइर जिसमें electrons डिप्लीट हो चुके थे वहां पे दुबारा से electrons exist करना start कर देंगे और ऐसे ही बैटरी के positive terminal का काम electrons absorb करना है जिसकी वज़ा से यह electrons यहां पे जम करते हुए इस तरह आएंगे और बैटरी का positive terminal इनको absorb कर लेगा तो नतीजा क्या होगा कि यहां पे वो लेइर जहां पे charge carriers that means holes डिप्लीट हो चुके थे वो अब दुबारा exist करना start कर जाएंगे तो यहां पे दुबारा holes exist कर जाएंगे जिसकी वज़ा से जो depletion region है उसकी thickness क्या कर जाएगी उसकी thickness decrease कर जाएगी तो आप depletion region की thickness के कम होने की वज़ा से और यहां पे नतीजातन जो electric field है उसकी भी strength कम हो जाने की वज़ा से इस side से जो free electrons है वो cross करके P-tap side पे आएंगे जहां से battery उनको attract कर लेगी और इस side से holes cross करके इस region में आएंगे और यहां पे battery electron supply करके इन holes को भी एक तरह से extract कर लेगी तो conduction start हो जाएगी अब हम बात करते हैं reverse spacing of P-n junction diode की तो अब अगर हम इस diode की P-tap side को किसी battery के negative terminal से और N-tap side को किसी battery के positive terminal से connect कर दें कुछ इस तरह से इस side के उपर हम एक switch भी represent करेंगे switch usually battery के positive terminal के साथ represent किया जाता है let's say अगर यहां पे switch मौझूद है इसका मतलब है कि हमने N-tap side को battery के positive से और P-tap side को battery के negative terminal से connect करना है कुछ इस तरह से let's say यह potential V है यह side positive है और यह side negative है तो battery के negative terminal का का काम है electron supply करना so electrons यहां पे jump करते हुए आएंगे इस तरह से move करते हुए इन holes को fill कर देंगे तो नतीजा क्या होगा कि यहां पे इस layer के अंदर मौझूद holes fill हो जाएंगे तो मजीद charge carriers के तोर पे यह holes इस जगा के ओपर exist नहीं करेंगे और battery के positive terminal का का काम है electrons attract करना तो क्या होगा कि यहां पे इस जगा के ओपर यह जो electrons हैं यह jump करते हुए इस position पे आएंगे और यहां से extract कर लिए जाएंगे actually होगा क्या कि यहां पे यह electron absorb होगा इसकी जगा लेने के लिए यह electron आएगा और फिर यह electron move करके यहां पे आ जाएगा तो नतीजा यह होगा कि इस जगा के ओपर जो charge carriers की layer है वो भी खतम हो जाएगी और इस जगा के ओपर positive charge exist करना start कर देगा और नतीजा तन जो depletion region है उसकी thickness increase हो जाएगी और जब depletion region की thickness increase होगी तो इस region में जो electric field exist करती है तो वो भी ज्यादा strong हो जाएगी तो यह जो majority charge carriers है यह तो पहले ही cross नहीं कर पा रहे थे तो अब यह cross नहीं कर पाएंगे और वापस अपने region में धकेल दिये जाएंगे इस तरह से लेकिन अगर यहाँ बात की जाए temperature dependent charge carriers के उपर जो के electron hole pairs होते हैं दोनों sides के उपर तो इस side के उपर चूंके electrons minority carriers हैं यह जैसे ही electric field में आएंगे electric field के opposite force field करेंगे और इस point के उपर आ जाएंगे तो नतीजा तन यहाँ पे इस जगा के उपर यह electron खतम हो जाएगा और यह electron इस जगा के उपर exist करना start कर देगा इसे ही यहाँ से जो holes हैं वो इससरफ drift कर जाएंगे electric field of depletion region भी इन minority charge carriers को support करेंगे तो नतीजा क्या होगा कि यहाँ पे इस जगा के उपर यह hole खतम हो जाएगा और hole इस जगा के उपर exist करना start कर देगा अब इस जगा के उपर यह जो बैटरी का positive terminal है वो इन electrons को attract कर लेगा और जो बैटरी का negative terminal है वो इन holes को electron supply करके fill कर देगा जिसकी वज़ा से minority charge carriers की वज़ा से flow करने वाला reverse saturation current यहाँ पे exist करेगा जो के temperature dependent है किसी भी form की electromagnetic radiation इस diode के उपर पड़ेगी तो यह charge carriers बनेंगे minority charge carriers और उनकी वज़ा से conduction होगी लेकिन majority charge carriers इस conduction में हिसा नहीं लेंगे इस question का answer हमने write down कुछ इस तरह से करना है the width of depletion region of a PN junction diode is shown in figure an electric field is set up in the region from N type side to P type side within the depletion region and a corresponding barrier potential is set up at the PN junction तो यहाँ पे इस तरह के उफर यह है PN junction उसके बाद forward biasing की बात करते है when the diode is forward biased i.e. its P type side is connected to positive terminal of battery which attracts the electrons and its N type side is connected to negative terminal of battery which supplies the electrons width of depletion region decreases to that extent which allows the flow of majority charge carriers across the depletion region i.e. holes cross the depletion region from P to N side while free electrons cross the depletion region from N to P side of the diode and conduction starts across the depletion region इसके बाद बारी है reverse biasing की इसमें हमने क्या बताना है when the diode is reverse biased i.e. its P type side is connected to negative terminal of battery which supplies the electrons and its N type side is connected to positive terminal of battery which attracts the electrons, the width of depletion region increases the electric field set up in the depletion region also becomes stronger which further hinders the flow of majority charge carriers across the depletion region but there are minority carriers present in both sides of the diode the number of minority carriers depends upon the temperature of the diode these minority charge carriers are formed due to breaking of covalent bonds between semiconductor atoms the minority charge carriers in P region of the diode are free electrons and in N region these are holes the crossing of depletion region by minority charge carriers is supported by electric field of the depletion region so a reverse saturation or leakage current continues to flow in reverse biased state of the diode dear students remaining short questions hum next lecture mein continue kareenge so until then khuda hafiz so are we POWERIs thank you not what कर दो